Good morning class, तो last class में हमने convection current के बारे में डिसस कर ले आता, अब हम उसके आगे continue करेंगे, देखें, हमारे पास है some applications of convection currents, यहनी convection currents के कहां कहां पे यूज हो सकते हैं, first one is on heating, convection currents are set in liquids and gases, जब हम heat करते हैं तो हमारे liquids और gas में convection current flow करने लगता है, the convection currents in liquids and gases play an important role in nature and in our daily life, यह बहुत सारी important role play करता है, यहनी कि इसके एक नहीं, एक से जादे uses है, some applications of convection currents are described below, कुछ हमें नीचे दिये गए हैं, पहला, ventilation in room, यह क्या होता है, warm air being lighter, हमें मालूम हमारे गर्म हवा, यहनी गर्म कोई पीचिज क्या होती है, हलकी होती है, वो कहाँ चले जाती है, उपर, so warm air being lighter, rises up and lifts the room through the ventilators provided near the ceiling, अब, ceiling के through से, ceiling की help से, जो warm air होता है, वो बाहर निकल जाएगा, और वहाँ पे कौन आता है, ठंडी हवा, जिसकी वज़ा से, हमारे room का temperature बना रहेगा, और हमें ज़्यादा गर्मी फील नहीं होती है, बात समझ में आ रही है, तो इसकी बहुत सारी यूज है, तो आपको क्या लिखना है, नोट्बुक में वो यह देखिए, यहाँ से आप लिखना सुरू करेंगे, समझ में आ गया, चलिए आगे देखिए, तो मेक अप फोर दीस, फ्रेस एयर प्रोम आउटसाइड इंटर्स दे रूम, अब चुकि जो गर्म हवा आती हो तो बाहर निकल गई, तो उस स्पेस के जगह पे अब कौन आ जाएगा, ठंडी हवा, अच्छी यह बार बार होता र हा, हमें क्या फिल होता है, अच्छा फिल होता है, यहनी हमें फ्रेस एर मिलता रहता है, तो मेक अप धिस फ्रेस एर फ मुकषर मोला थे रूम ठ्रू दर्ण ही रहता है, अब लग सत्व चुकित धरिकंश हो in the room phrase और इससे क्या होता है हमारा जो रूम है वो बिल्कुल फ्रेस रहता है सब्सक्राइब आगया चलें नेक्स्ट देखते हैं लैंड एंड सी ब्रीज यह हमारा सकेंड पॉइंट आप लिखेंगे इसमें आप यहना तक मैंसन के लिजएगा देखें लैंड एंड सी ब्रीज आरे चली कॉन्वेक्शन करेंट यह होते क्या हैं कॉन्वेक्शन करेंट ही होते हैं तो लैंड के कॉन्टेक्ट में जो एयर वो ज्यादा गर्म होंगे और वो कहां चले जाएंगे उपर फिर वहां कौन आया का थंडी हवा अभी के लेंड स्वाप और देखेंगे अब देखेंगे लेंड सी दायर ओभर देखेंगे ने विखेंगे जल्दी हवा इंगे तो जहां से आएगी जो सम्मुद्र के ओपर वाले हावाती वो ठनडी थी वो हाँ से चलकर आएगी कहां जो जगह खाली हुआ था फिर दूसरे जगह का एयर गर्मों के उपर जाएगा फिर सी से एयर वहां आएगा ये जो पूरा मुर्मेंट वो लगातार होता रहता है इसी को ह करते हैं that is known as sea bridge ठीक है आगे दिया है to take its place the cooler air from the sea moves towards the land उसकी जगा लेने के लिए जो गर्म हवा जगा खाली किया तो उसकी जगा लेने के लिए sea से ठंडी हवा वहां आएगी this convection current from the sea to land is called sea bridge इसको हम क्या कहते हैं sea bridge कहते हैं आगे देखे क्या लिया गया आप्र संसेट लैंड लूजेश इट फास्टर दैन दे सी वाटर लेकिन जैसे साम हो जाएगा साम के बाद जो हमारी जमीन है लैंड वो जल्दी ठंडा हो जाता है as compared to water लेकिन वाटर को टाइम लगता है यह नि as compared to this तो अब बताइए अब कहां का air गर्म हुआ sea वाला air वो गर्म होगा वो गर्म के उपर जाएगा ठंडी air कहां पे है land पे अब यह कहां जाएगा sea के पास देखे इससे पहले क्या हो रहा था sea वाली air ठंडी थी और वो land पे आ रहे थे इसलिए हम को sea bridge कहते है अब क्या ह हो रहा है land वाली air ठंडी है और sea वाली hot वो उपर चली गई और land वाली air कहां जाएगी अब sea पे इसलिए हम इसको क्या कहेंगे land bridge कहेंगे as a result the air over the sea is warmer in night रात में क्या होता है वो जारा गर्म हो जाता है the air over the sea being warmer rises and to take its place cooler air from the land starts moving towards the sea the convection current from the land to the sea is called land bridge आप छोड़े से एक और definition लिख लिएगा note point करके एक यहां से यहां तक और दूसरा यहां से यहां तक यहां पर आपको नहीं दिख रहा है यहां पे दग लिजेगा आपके बुक में दीश लिखा होगा उसको भी नहीं वहाँ काटिएगा नहीं जो आप डेफिनेशन लिखिएगा वहाँ पर दी लिख लीगेगा समझ में आ गया चले आगे देखते हैं Scientist one is ocean currents के देखें sea bridge, sea bridge में sea से air कहां आ रहा है land की तरफ यह देखें land bridge, land bridge में land से air कहां जा रहा है sea के तरफ Ocean currents के आ उसिन गया हुआ होते है the ocean water near the equator gets heated by the sun rays, equator तो आपने पड़ लिया होगा न, globe में, हाथ the straight line which makes the half of the earth उस पे एक्वेटर कहते है एक्वेटर पे जो ओसन का वाटर होता बहुत ही जल्दी गर्म हो जाता है as a result the ocean water in the equatorial region becomes hotter and lighter और जो वहाँ का पानी होता है वो बिल्कुल गर्म होके हलका हो जाता है this ocean water in the polar region is colder polar region को बोलते हैं जहां पर हमेशा बर्ख पड़ती है वहाँ पे ठंडा होगा और equatorial region में यानि कि जहाँ पे equator है वहाँ पे गर्म होगा तब बते हैं गर्म वाले उपर जाएंगे और ठंडे वाले वहाँ पे आएंगे the ocean water due to this temperature difference इस अलग अलग temperature की वजह से किसका temperature जादा है equatorial region का किसका कम है हाँ polar region का warm water starts flowing on the surface of the ocean from equatorial region to the polar region and the cold water starts from following from the polar region to equatorial region अब क्या होगा equatorial region से water कहां जाएगा polar region में क्यों क्योंकि ये तो गर्म ता वो ठंडा तो गर्म से ठंडा के तरह बना शुरू हो गया और वहाँ पर क्या है वो ठंडा ये गर्म तो वहाँ से start होगा यहाँ आना इस तरह क्या होगा दोनों mix होते हैं such flow of the ocean water forms ocean currents और इसे क्या होगा आप क्या लिखेंगे ये देखेंगे आप यहाँ से लिखेंगे बस flow of the ocean water forms ocean currents और इस तरह से equatorial water कहां जाएंगे polar region में polar region का water कहां जाएगा equatorial region में ये जो पूरा process वो लगतार होता रहता है और इसी से क्या होता है ocean currents generate होते है ocean currents helps in maintaining the ocean temperature और इसे पूरे ocean की temperature क्या होती है maintain होती रहती है some other application of convection currents in our daily life are described below कुछ और भी applications है हम उनको भी देख लेते हैं देखें पहला why air conditioners are fitted at higher level on the wall of the room आपने देखा है AC वगएर हमेशा उधर टॉप वाले दिवाल में लगा जाती है नीचे नहीं ऐसा क्यूं होता है cold air is heavier than warm air cold air तो भारी होगे नीचे है warm air कहा है उपर ओ AC करता क्या है जो गर्म हवा उपर है उसको ठंडा करता है बात समझ में आ रही है ठीक है cold air from the cooler or air conditioner being heavier moves downward और जो ठंडा हवा होगा AC से निकलने और वो कहां जाएगा नीचे whereas the hot air at the lower level moves upward and gets cooled and come down once again अब क्या होगा जो उससे ठंडी हवा निकली किससे AC से वो तो नीचे आएगी और नीचे वाली गर्म हवा उपर जाएगी फिर वो उस गर्म हवा को AC ठंडा करेगा फिर नीचे भेजेगा यानि यह बार बार repeat होता रहता और इसलिए हमारा रूम क्या रहता बिल्कूल ठंडा रहता है second देखी why are room heaters placed at or near the floor of the room अब हम जो heater होता है room heater उसको हम नीचे क्यों रखते है air heated by the room heater goes up and the cooler air from the higher level comes down ठंडी के दिनों में ठीक है उपर warm air होगा और नीचे cold air तो नीचे ठंडी लगेगी ना जादा तो हमें जो cold air उसको heat करने के ज़रुत है तो इसलिए हम क्या करें कि room heater को नीचे रखते है next one is why is the freezer mostly located at the top in the refrigerator हाँ सबसे important चीज जो रेफ्रीजरेटर में एक freezer होता है या उपर वाला section इसके बर्फ जमाते है वो हमेंसा उपर क्यों होता है the air inside and around the freezer compartment gets cool and moves downward and the lesser cool air moves up to get cooled this conversion current are set in the air and the lower section of the refrigerator also gets cooled faster अब इससे क्या होगा उपर वाला section ज्यादा ठंडा होगा अगर वो ज्यादा ठंडा करेगा तो ठंडा वाला air नीचे जाएगा उस नीचे air जाने से नीचे वाली air भी क्या होगी ठंडी हो जाएगी यानि कि जो नीचे वाला compartment है हिस्सा जो है fridge का वो भी क्या हो जाएगा ठंडा हो जाएगा thank you so much